इसको क्या कहते हैं बैइ इसको कहते हैं कोपर सलफेड और दोस्तों इसको मैंने गर पे ही बनाया इसका फॉर्मूला होता है C.U.S.O.4 और ये हमारे किस काम आएगा बैइ फरनीचर में अगर दीमक लगी भी हो तो उसको मारने ये काम आएगा अगर होगी तो वो मर जाएगी और अगर नहीं होगी तो वो आएगी ही नहीं तो दोस्तों इसके अलावा कहीं पे अगर फंगस लग जाती है वबून लग जाती तो उसको भी दूर करने के लिए इसका इस्तिमाल किया जा सकता है इसके अलावा केड़े मकोडों को मारने या वगाने के लिए इसका इस्प्रे किया जा सकता है तो दोस्तों इसके अलावा इंडस्ट्री में इसका इस्तिमाल कहा होता है ए चलिए इसको हम बना लेते हैं और आपको भी सिखा देते हैं कि यह किस तरह से बनेगा और दोस्तों इसका सारा क्या फिरोसिस होता है अगर आप चैनल पे नए तो फिरी यार सपोर्ट करें सब्सक्राइब करें और अगर आप पुराने तो भाई दिल से थेंक्यू चलिए इस एक्सपेरिमेंट को हम चुरू करते हैं प्लीस सब्सक्राइब मिस्टर एवर्थिंग एक्सपेरिमेंट्स दोस्तों मैंने ले लिए चीनी के प्याला बारी आती है एस्टू एसो फॉर की दोस्तों इसको कहते हैं गंदक का तेदा आप या फिर सल्फियूरिक एसेड और य होती है और गार्मेंट फैक्टरी में भी इस्तेमाल होती है हम तो बैदाशी साइंसदान हैं आप ये घर पर ट्राइ करने की कोशिश मत करिएगा इन दोनों के मिलने के बाद ये बन गया पिराना सलूप्शन इसमें हर बायलोजिकल चीज जो घुल जाती है डिजॉल्व हो जाती है अब दोस्तों बार ही आएगी तीसरे इंग्रेडियंट की यानि के तार कोपर का तार दोस्तों इसको जब इसमें डालेंगे तो ये रियक्शन शुरू हो चुका है इसको कहते है एक्जो थर्मी की रियक्शन यानि के इसमें गर्मी भी पैदा होती है और दोस्तों इसके अलावा कोपर सल्फिड बन जाता है जिसको उर्दू में कहते हैं नीला तो था पुराने टाइम में इसको जहर के तोर पे भी इस्तेमाल किया जाता था अब दोस्तों इसको आप फास फारवर्ड में देखेंगे और इसकी आवास सुनिये सर्ट झाना में हम दोरिकता हैं क्र संप्रिकान प्राव्र्ड में होही और एक्वरी और में जैसे जहँिताने त अ करे आयए शाने झेंडाने कणि pandemicP कमल हो चुका है पिलास की मदद से मैंने इस में से जितना भी मेरा कौपर था यानी तामबा था वो मैंने निकाल लिया है तो दोस्तों अब इसके अंदर में मिलाऊंगा पानी था कि इसकी इंटेंसिटी जरा कम हो जाए यहे फाइनल प्रोड़क्ट